भारतीय जनता पार्टी को अगर कोई शिकस्त दे सकता है, कोई बहुत दूर तक फेंक सकता है तो उसका नाम है लालू प्रसाद, उसका नाम है राष्ट्रीय जनता दल। हम नफरत के खिलाफ जो राजनीति को मजबूती प्रदान किए हैं, उस मजबूती में अब नौजवानों की बात सोची जा रही है, महिलाओं की बात सोची जा रही है। धरातल पर तो वो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं नहीं, तो उनको पता कहाँ से चलेगा। वो पटना से बैठ करके सिर्फ बयान देने से उनका इतिश्री ज़रूर हो जाएगा। चाहे जितना भी प्रलाप कर ले, चाहे जितना भी हाय तौबा मचा ले, वो किसी भी स्थिति या परिस्थिति में दोनों सीट नहीं जीतने जा रहे हैं। सामने वाले को पता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए कुछ लोग राजनीति कर रहे हैं। यहाँ पर स्पष्ट रूप से
आप कह रहे हैं कि साधु यादव राजनीति कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए।
2014 वाले 2024 में वापस नहीं आए, इसके लिए निरंतर प्रयास माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बिहार से लेकर के दिल्ली तक चल रहा है। भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्रीय नेतृत्व है वो लगातार बिहार का दौरा कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बिहार में भारतीय जनता पार्टी को कोई आयाम नहीं मिल पा रहा। सुशील मोदी हैं, वो भी सिर्फ जुमलाबाजी ही कर रहे हैं।
बिहार के दो सीटों पे उपचुनाव हो रहे हैं, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड के बीच इन दिनों सब कुछ ठीक नहीं है। ये ऐसा हम नहीं, ऐसी खबर चल रही है कि आपस में ही मतभेद दिख रहे हैं। एक तरफ जहां खबर ये भी चल रही है कि राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड आपस में मर्ज करके जनता दल बनने जा रही है, पुनः जनता दल का उदय होने जा रहा है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए राजद के प्रवक्ता एजाज अहमद है। एजाज जी, क्या फिर से जनता दल का उदय होने जा रहा है?
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जो खबरें आप अभी बता रहे हैं उसमें ही विरोधाभास है। एक तरफ आप कह रहे हैं कि दोनों में ठीक नहीं है, दूसरी ओर कह रहे हैं कि दोनों में एक दूसरे का मिलन होने जा रहा है। दो तरह की बातें नहीं चलती है। समाजवादी विचारधारा के लोग एक तरह की बात करते हैं, एक तरह की बातों पर चलने का काम करते हैं। सबसे बड़ी विडंबना ये है कि भारतीय जनता पार्टी जो परसेप्शन खड़ा करती है उसको कहीं ना कहीं मीडिया अप्रोच से आगे बढ़ाने का काम किया जाता है। हकीकत यह है कि बिहार में जो नफ़रत के ख़िलाफ़ मोहब्बत की राजनीति की शुरुआत हुई है, अब भारतीय जनता पार्टी अकेले, सभी दल एक साथ, और सात दलों का जो ये महागठबंधन है, इसने न सिर्फ बिहार बल्कि देश को भी एक संदेश देने का काम किया है। और इससे भारतीय जनता पार्टी के खेमे में बौखलाहट है, घबराहट है, बेचैनी है, और बेचैनी के प्रलाप में वो तरह-तरह की बातें प्रचारित कर रहे हैं और तरह-तरह की बातें उनके द्वारा की जा रही हैं, जबकि जब जो बातें सच्चाई में आएगी सामने, वो स्पष्ट रूप से सामने आ जाएगी। ये बात हकीकत है कि जो दल, सात दलों का महागठबंधन है, ये विचारों से बंधे हुए हैं और विचारों में एकरूपता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि देश के अंदर जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने माहौल खड़ा कर दिया है, उसके खिलाफ सभी दलों को एक होने की आवश्यकता है और सभी दलों का गठबंधन मजबूती के साथ एक आधार और आकार ले, इसके लिए प्रयास निरंतर चल रहा है। और 2014 वाले 2024 में वापस नहीं आए, इसके लिए निरंतर प्रयास माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बिहार से लेकर के दिल्ली तक चल रहा है और इसमें बिहार में हम सफल हो गए हैं। आज नफरत फैलाने वाले लोग कहाँ खड़े हो गए हैं, ये स्पष्ट रूप से दिख रहा है। और उनकी बेचैनी का सबसे बड़ा स्पष्ट प्रमाण ये है कि भारतीय जनता पार्टी के जो केंद्रीय नेतृत्व है वो लगातार बिहार का दौरा कर रहे हैं, लेकिन फिर भी बिहार में भारतीय जनता पार्टी को कोई आयाम नहीं मिल पा रहा है। और जो विपक्षी दलों की एका है उसको केंद्र में भी आयाम मिल रहा है, केंद्र में भी आधार मिल रहा है। और आप देख रहे हैं कि उस आधार के कारण भारतीय जनता पार्टी अपने एजेंडे को बदलने का काम किए। जब पहले भारतीय जनता पार्टी के नेताओं से रोज़गार के संबंध में सवाल किया जाता था तो वो रोज़गार पर कोई बात नहीं करते थे, जुमलाबाजी करते थे। लेकिन जब से महागठबंधन सरकार ने बिहार में रोज़गार देने का काम किया, नौकरी देने का काम किया, भारतीय जनता पार्टी कहीं ना कहीं रोज़गार की ओर मुड़ी है। और ये हमारा सबसे बड़ा सफलता है, हमारा सबसे बड़ा स्पष्ट प्रमाण है कि हम नफ़रत के ख़िलाफ़ जो राजनीति को मजबूती प्रदान किए हैं, उस मजबूती में अब नौजवानों की बात सोची जा रही है, महिलाओं की बात सोची जा रही है। और सबसे बड़ी बात यह है, जो महंगाई बढ़ रही है उस पर भी देश के आम आवाम चिंतित हैं और उस चिंता को हम लोग कैसे दूर करें उसमें लगे हुए हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी हम दो हमारे दो की राजनीति में लगी हुई है और हम लोग चाहते हैं कि बिहार और देश के जो 130 करोड़ आवाम हैं उनको कैसे हर तरह से सुविधा मिले, कैसे उनको सरकार के द्वारा जो किए जा रहे कार्य हैं उनको उन तक पहुँचे। और सबसे बड़ी बात यह है, जो महंगाई का सवाल है, जो भ्रष्टाचार का सवाल है, जो महिलाओं पर अत्याचार का सवाल है और नौजवानों के रोज़गार का सवाल है, उसको हम उन तक कैसे पहुंचाने का काम करें, इस पर हम लोग काम कर रहे हैं। इस पर हमारी चिंता है, जबकि भारतीय जनता पार्टी की चिंता सिर्फ और सिर्फ नफरत की दीवार खड़ा करके राजनीति करने का रहा।
नफरत की दीवार खड़ा करके राजनीति करने का रहा है, ये तो आप कह रहे हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि कहाँ है मुख्यमंत्री, चुनाव चल रहा है, क्यों नहीं जा रहे हैं सभा को संबोधित करने? अनंत सिंह को जेल में वही भेजे थे।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी क्या कहती है वो खुद समझ नहीं पा रही है।
तो मुख्यमंत्री है कहाँ, क्यों नहीं जा रहे हैं सभा को संबोधित करने?
एक माननीय मुख्यमंत्री जी भी और पार्टी के सभी rank and file leader, Janata Dal United के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह जी लगातार दौरा कर रहे हैं।
सभी महागठबंधन के मंत्री दौरा कर रहे हैं, सभी माननीय विधायक जो महागठबंधन के हैं एकजुट होकर के दौरा कर रहे हैं, सभी नेता और कार्यकर्ता दौरा कर रहे हैं और आप देख रहे हैं कि स्पष्ट रूप से हमारी बढ़त नज़र आ रही है। बढ़त ही नहीं है बल्कि हम भारी बहुमत से दोनों सीट जीतने जा रहे हैं। अगर भारतीय जनता पार्टी अपनी ज़मानत बचा ले तो ये बड़ी बात होगी।
लेकिन महागठबंधन के नेता कहाँ है जाजी? नेता क्यों नहीं जा रहे हैं?
सारे नेता जा रहे हैं, सिर्फ भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी सब जाएंगे।
महागठबंधन के आपके नहीं, मुख्यमंत्री तो नहीं गए अभी तक।
अभी अभी चुनाव प्रचार एक तारीख तक है, चुनाव प्रचार समाप्त होने से पहले सारे लोग जाएंगे और आप देखेंगे कि महागठबंधन की जो एकजुटता इस बिहार में बनी है, ये एकजुटता दोनों उपचुनाव को एक नई दिशा और दशा देने का काम करेगा और इस चुनाव का परिणाम देश की राजनीति को एक नया आधार देगा।
कब जाएंगे अब तो? अच्छा, आप क्लीन स्वीप होने जा रहे हैं दोनों उपचुनाव में।
भारतीय जनता पार्टी ख्वाब ख्याल में जीती रहे। भारतीय जनता पार्टी को पता है ग्राउंड पर हम कहाँ हैं, ग्राउंड रियलिटी उसको पता है, इसीलिए अनर्गल प्रलाप पर लगातार लगे हुए हैं। चाहे उनके प्रदेश अध्यक्ष हों, चाहे नेता प्रतिपक्ष हों, चाहे विधान परिषद के नेता प्रतिपक्ष हों, चाहे जो बयान वीर और जुमला वीर सुशील मोदी हैं, वो भी सिर्फ जुमलाबाजी ही कर रहे हैं। कार्यालय में बैठ कर के बयान देना अलग बात है, ज़मीनी हकीकत अलग बात है। ज़मीनी हकीकत और ज़मीनी आधार भारतीय जनता पार्टी को पता है कि हमारे साथ खिसक चुकी है।
गोपालगंज पे आ जाएं। गोपालगंज में भी ये देखने को मिल रहा है कि भारतीय जनता पार्टी काफ़ी मजबूती से इस चुनाव को लड़ने का काम कर रही है। लगातार उनके जो नेता हैं वो पहुंच रहे हैं। मोकामा में भी यही हाल है, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल बहुत कम मजबूती से दिख रही है, क्योंकि राष्ट्रीय जनता दल के तो नेता दिख रहे हैं लेकिन अन्य दल के नेता ना के बराबर दिख रहे हैं। क्या लगता है मोकामा और गोपालगंज में जो भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि इस बार क्लीन स्वीप होगा महागठबंधन का, क्योंकि आपस में मतभेद है, तो मतभेद दिख रहा है?
देखिए, कोई मतभेद नहीं है, पूरी एकजुटता के साथ हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं और स्पष्ट रूप से सभी पार्टियों के नेता, सभी पार्टियों के मंत्री, सभी पार्टियों के विधायक उस चुनाव में लगे हुए हैं। शायद धरातल पर तो वो भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं नहीं, तो उनको पता कहाँ से चलेगा। वो पटना से बैठ कर के सिर्फ बयान देने से उनका इतिश्री ज़रूर हो जाएगा। वो न पहले जीते हैं न आगे जीतेंगे। जब से वो अलग हुए हैं उसके बाद से उनकी बौखलाहट स्पष्ट रूप से दिख रही है। ज़मीन पर उनको आम जनों ने नकार दिया है, जिस कारण वो बेचैनी में है, बौखलाहट में है, घबराहट में है, जिसके कारण इस तरह का अनर्गल प्रलाप कर रहे हैं। चाहे जितना भी प्रलाप कर ले, चाहे जितना भी हाय तौबा मचा ले, वो किसी भी स्थिति या परिस्थिति में दोनों सीट नहीं जीतने जा रहे हैं। हमारी जीत स्पष्ट रूप से नज़र आ रही है। बिहार की जनता हमारे द्वारा किए गए कार्य को स्वीकार किया है और मजबूती के साथ हमको आधार देने का काम किया है और ये आधार उपचुनाव से स्पष्ट रूप से दिखेगा।
बिहार में जाति फैक्टर भी बहुत मायने रखता है, क्योंकि हर जो दल है वो अपने जात को खींचने की कोशिश करती है, जात की राजनीति करती है। गोपालगंज में साधु यादव क्या RJD के लिए फैक्टर साबित होंगे? क्योंकि साधु यादव कहीं ना कहीं पिछली बार दूसरे नंबर पे, तो क्या इस बार भी आप लोगों को डैमेज करेंगे क्या?
देखिए, चुनाव में कौन लड़ता है नहीं लड़ता है उसका बहुत मायने नहीं रहता है। जनता ये बात देखती है कि सामने वाला किस तरह से लड़ाई लड़ रहा है और उसको पता चल जाता है कि सामने वाला किसके लिए लड़ाई लड़ रहा है, तो वो क्यों अपना वोट बर्बाद करने जाएगा। सामने वाले को पता है कि भारतीय जनता पार्टी के लिए कुछ लोग राजनीति कर रहे हैं। यहाँ पर स्पष्ट रूप से
आप कह रहे हैं कि साधु यादव राजनीति कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए,
ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये स्पष्ट रूप से दिख रहा है। जो लोग भारतीय जनता पार्टी के लिए राजनीति कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी को खाद पानी देना चाहते हैं, उन लोगों का सपना सपना ही रह जाएगा। स्पष्ट रूप से वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी हारने जा रही है और भारतीय जनता पार्टी की हार उन लोगों की भी हार होगी जो भाजपा को खाद पानी देने का काम कर रहे हैं।
ओवैसी साहब की पार्टी भी वहाँ चुनाव लड़ रही है, मुस्लिम फैक्टर भी वहाँ हो सकता है, क्योंकि मुस्लिम के वोटर्स आपके पास भी हैं, ओवैसी साहब भी मुस्लिम समुदाय को खींचने की कोशिश करते हैं। तो क्या लगता है गोपालगंज में ओवैसी साहब भी आपको ही डैमेज कर रहे हैं? क्योंकि उन्होंने कहा था कि जो राष्ट्रीय जनता दल ने हमारे साथ किया है, हमारे चार विधायक तोड़े हैं, उसका जवाब हम गोपालगंज में देंगे इस चुनाव से।
देखिए, सभी लोगों को पता है कि लालू प्रसाद जी किस तरह से सांप्रदायिक शक्तियों के खिलाफ मजबूती से खड़े रहे। चाहे जितना भी झंझावत आया, चाहे जितना भी कठिनाई हुआ, चाहे जितना भी उनको परेशानी हुआ, उन्होंने कभी भी भारतीय जनता पार्टी से समझौता नहीं किया। और ये स्पष्ट प्रमाण है कि हम जो सांप्रदायिक शक्ति है, जो फिरका परस्त ताकत है, उसके खिलाफ मजबूती से खड़े रहे हैं, अड़े रहे हैं। और इसका परिणाम रहा है कि हमारे साथ हमेशा वो वर्ग खड़ा रहा है जो वर्ग चाहता है, समझता है कि भारतीय जनता पार्टी को अगर कोई शिकस्त दे सकता है, कोई बहुत दूर तक फेंक सकता है, तो उसका नाम है लालू प्रसाद, उसका नाम है राष्ट्रीय जनता दल। इसलिए राष्ट्रीय जनता दल के लौ से जो मोहब्बत की रोशनी निकली है, उस रोशनी में भारतीय जनता पार्टी कहाँ फेंका गई है, ये चुनाव परिणाम के बाद पता चलेगा।
नहीं, ओवैसी साहब के बारे में आप कुछ नहीं बोल रहे हैं कि वो डैमेज करने की बात कर रहे हैं कि हम इस बार डैमेज करके दिखाएंगे और उपचुनाव में गोपालगंज की एक सीट पे जो हम चुनाव लड़े वो हम जीत के दिखाएंगे।
देखिए, चुनाव में जो फैक्टर होता है उस पर बात किया जाता है। चुनाव में फैक्टर है भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ फैक्टर है राष्ट्रीय जनता दल और महागठबंधन। तो हम तीसरी की बात क्यों करेंगे? तीसरे के बारे में सब लोगों को पता है कि किसका खेला खेलने के लिए आए हैं और किसके लिए खेल रहे हैं। तो दूसरे के दूसरे के पिच पर खेलने वाले जब आए हुए हैं तो उनको जो अपने पिच पर खिला रहे हैं वो समझे।
किसके लिए खेल रहे हैं?
लेकिन मेरा स्पष्ट मानना है कि सामने वाले को पता है कि हमारे पास बेहतर बैट्समैन है, हमारे पास बेहतर बॉलर है, हम उसके सामने टिक नहीं पाएंगे। इसीलिए राष्ट्रीय जनता दल और महागठबंधन माननीय नीतीश कुमार जी के बेहतर बैटिंग और माननीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी के बेहतरीन बॉलिंग के सामने भारतीय जनता पार्टी कहीं टिकने वाली नहीं है। ये पिच पर आने से पहले ही पूरी तरह से ओझल हो चुकी है, बोल्ड हो चुकी है, पूरी टीम धाराशायी हो चुकी है। तो उस टीम के लिए अगर कोई ट्वेल्थ मैन बन करके खेलना भी चाहेंगे तो उनको जनता और पिच स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है।
एजाज अहमद थे जिन्होंने कहा है कि इस दोनों सीटों पे विजय महागठबंधन की होगी और जो लोग बैकफुट पे भारतीय जनता पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं उससे कुछ होने जाने वाला नहीं है। जनता जानती है और जनता किसको अपना वोट देगी ये जनता को पता है। और जब परिणाम आएंगे तो वो दिख जाएगा कि बिहार के दो सीटों पे जो उपचुनाव हो रहे हैं, गोपालगंज और मोकामा, ये दोनों सीट पे महागठबंधन के प्रत्याशी जीत कर आएंगे। वहीं भारतीय जनता पार्टी को क्लीन स्वीप का सामना करना पड़ेगा। फिलहाल खबरें बने रहेगा। अभी के लिए इतना ही। नमस्कार।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।